तो आज के ससर में एक बहुत ही बढ़िया क्वेशन हम लोग डिसकस करने वाले हैं क्वेशन आप लोग देख सकते हैं अगर टॉपिक की बात करें आइगन वालुस तो इस क्वेशन को सॉल करने के लिए एक constant matrix का concept भी यूज होने वाला है तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोग क्या कर सकते हैं पहले इस question को खुश सॉल कर लिजे अगर आप वीडियो देख रहे तो इस वक्वेशन का answer क्या मिलेगा तो चले मैं इस से discuss करता हूं तो यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगा आपको क्या दिया गया आपको यह दिया गया है कि आपके पास एक matrix है जिसका और कित Cart вещE फ् Scale गया है कि मैंटires का डिक्ना मेंटर्स का होगा अपलोग करके आंसर बता सकते हैं आखर आंखिर क्या होगा मैं मैंट्रक्त टा हुध और आप मैंटर्स लएěंगे वले टॉस तो डाइयगोनल में करा अगे आएइग के इस मैट्रिस का अगर और की बात करें 2023 इंटू 2023 हो जाएगा इस मैट्रिस का और अब यहाँ पर हमें क्या करना सबसे पहले इसके आइगन वैलू करने के लिए क्या कर सकते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि डायगोनल को छोड़कर सारे एंट्रिस वन है तो मैं ड यहाँ चेंजिस मुझे यहाँ पर करना पड़ेगा देखो मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूं इस ए को इस इक्वल टू डायगोनल में मैं सारे वन कर देता हूं वन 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 एंड्स एक मैट्रिक्स है जिसका ओडर 23 इंटू 2023 है प्लस अब यहा अब यहाँ आड़ेटी मैट्रिक्स अफ ओडर 2023 का लेता हूं जीरो जीरो वन जीरो एंड्स ओन जीरो जीरो एंड्स ओन वन अब और क्या है मैट्रिक्स का 2023 इंटू 2023 इसे आप ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि देखो अगर आप अड़् करेंगे तो डायगोनल में बिसिकली आ सैंगे मिनुट्त एक हो जाएगा और माइनस-20 24 टाइम्स अड्रेंटी मैट्रिक्स हो जाएगा अब कारेट 76 polynormal निकार सकते हो अगर आप बी का का characteristic polynomial निकाल सकते हो तो यहां पर आ जाते हैं अगरी स्लाइट पर देखें तो constant mattress के लिए result है मैं result add कर देता हूं यहां पर कौन सा result हम यूज़ करने वाले हैं सब्सक्राइब को एक mattress देया जाता है a is equal to क्या है सारे entries को यह fix number है say c है अगर इस mattress का order n cross n है तो इस case में इसका जो characteristic polynomial मिलता है n cross n दिया गया इसका जो characteristic polynomial होगा यह हो जाएगा x raise to n minus 1 x minus n c हो जाएगा यहां पर n order है mattress का और c a fix constant है तो अब हम क्या करने वाले हैं इस result का यूज करेंगे तो आज आते हैं पिछली slide पर आप देख रिजे आपका n की value कितना यहां पर order कि अगर बात किया जाए तो 2023 है और constant की value क्या है c की value 1 है तो यहां से आप कह सकते हो by this result आप कह सकते हो characteristic polynomial आप B क्या हो जाएगा x raise to n n की value 2023 minus 1 x minus n n की value यहां पर 2023 और c की value क्या है यहां पर 1 है तो यहां से आप बता सकते हो x raise to 2022 और ही हो जाएगा x minus 2023 तो यहां से आपको eigen values मिल जाए किसके B के तो आप कह सकते हो आइगन values of b are आइगन values of b are b के आइगन values आपको क्या मिलेंगे 0 0 and so on 0 कितनी बार मिलेगा 20 22 times हो जाएगा 2022 ताइम ठीक है और एक बार आपको क्या मिलेगा 2023 मिल जाएगा तो यहां से आपके पास a के आइगन value आ चुके है अब आप एगन value आ गया तो इस पूरे matters का आइगन value निकाल सकते हो इससे आप एक पॉलिनामल बना लीजिए तो अगर आप पॉलिनामल बनाएंगे तो लेट बी के लिए के लिए सपोज पी आफ एक्स मैं क्या ले लो भी है ना तो हमारा एक्स माइनस 20 23 है या 4 है 4 टाइमस आइगन आइटी है इसको मैं ऐसे ले लो अगर इ मुआ सकते हो आएगन वैल्यू् सबाती शिपर अफ ए मतलब क्या हो जाएगाग क्या मिलेंगे यह आपको मिलेगा पी जीरो गहाँआप जीरो कि अच और यह जार बाहत टाइम यह वार हो जाएंगा च्वेटी के टुवेंटी टी टूटाइम सर्ड लेते हैं तो अगर आप यहाँ पर पी आप जीरो आपको क्या मिलेगा एक्स के वैलू आप क्या करो यहाँ पर पॉलिनामल में जीरो कर दो यह मिलेगा माइनस 2024 हो जाएगा और अगर आप पी आफ 2020 एक आइगन वैलू क्या है 23 है अगर 23 आप निकालेंगे तो कितना मिलेगा दिखो यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा तो यहाँ से आप बता सकते हो तो इस इंपलाइज देट आइगन वैलूस आफ ए आर एक आइगन वैलूस आपको यहाँ पर क्या मिलेंगे पी आफ जीरो कितनी बार है देखो जाएगा माइनस 2024 माइनस 2024 और लास्ट में एक बार आपको 1 माइनस 1 मिलेगा तो यह टोटल है आपका 20 22 टाइम्स तो यहाँ स आपके पास इसके आइगन वैलूस मिल गए है ठीक है तो आप यहीं से डिटामरेंट भी बता सकते हो डिटामरेंट क्या होता आइगन वैलूस का प्रडॉक्ट एक इतनी बार मल्टिप्लाइगा 20 22 टाइम्स तो यह हो जाएगा डिटामरेंट अफ एक अगर आप बात आपको इसका डिटामरेंट मिलेगा ठीक है तो यहां पर देखों डिटामरेंट तो यही दिया गयाaaa मतल deal last option आपका करेक्ट होगा और one कि कितनी है वन कितनी बार और माइनश वन एक बार आया है तो यहां पर आप कह सकते हो माइनस लेगन वन के अल्जेबरिक मॉलिटिप्रिस दो नहीं होगा और इसकी त्वेंटीतलिटलिझ ट्वेंटि प्वेंटि फुर की जो कि इस question के लिए A, B और D correct हो जाएंगे, I hope आपको समझाया होगा, so thank you so much.